नमस्का दोस्तों आज कि इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस तरह से आप अपना speed post, register post, parcel या फिर कोई भी ऐसा जो है post में आपका parcel है तो उसे किस तरह से आप track कर सकते हैं तो वीडियो काफी interesting काफी knowledgeable है आप से request है यह कि वीडियो आप एन तक जरूर देखे जिससे कि आप कोई भी important point मिस ना करें तो अगर आप post office में कभी भी कोई भी चीज बुक करते हैं तो अगर आपने speed post किया है तो आपको speed post number अगर आपने register किया है, तो आपको register post number और अगर आपने कोई parcel किया है, तो आपका parcel यानि की all-in-one आपको एक number दिया जलता है, जिसकी मदद से आप अपना लेटर यान की कन्सायमेट या फीर जो भी आपका वस्तु रहेगा उसे आप ट्राइक कर सकते हैं कि वह कहां पहुचा है यह गए ड्रस पे पहुचा है, नहीं पहुचा है, उसकी पूरी जानकारी आप ले सकते हैं, चलिए शुरू करते तो सबसे पहले दोस्तों आपको Chrome खोल लेना है और यहां पर Chrome खोलने के बाद आपको Search में Search करना है Speed Post Tracking जैसे आप Speed Post Tracking सर्च कर लेते हैं वैसे आपको कुछ Search Results देखने को मिलता है यहां पर आपको First वाले Option पर क्लिक करना है Track Consignment India Post यहां पर आप क्लिक कर लिजिए जैसे का Page दिखता है यहां पर आपको आपका Consignment Number डालना रहेगा यानि कि Speed Post नंबर रजिस्टर पोस्ट नंबर और आपका जो भी Consignment नंबर रहेगा वह यहां पर डालिए उसके बाद नीचे आपको Capture बना रहेगा Capture में कभी-कभी जो दिख रहा है वो सेंप्डू सेंबना रहत हैं तो चलिए हम अपना Consignment नंबर डाल देते हैं उसके बाद हम Capture में यहां पर लिखा है सेंब टूसें डालें तो हम सेंब टूसें लिखके डाल देते हैं और समिट के बटन पर यानिकि Search के बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि क्या बताता है तो दोस्तों यहां पर पूरे का पूरे डीटेल हमें बता दिया गया है जो भी हमारा कंसार्मेंट था जो भी हमारा स्पीड पोस्ट था उसके बारे में बता जियेगे कि delivery confirm है और यहां पे कहां से यह बुक हुआ था और कहां पे इसका delivery location था यह पूरी पूरी डीटेल्स यहां पे बताई जाती है आशाकतों इस वीडियो से आपको कुछ वेल्यू अबर इंफ्रमेशन मिली होगी पोस्ट उपस से रिलेट तो वीडियो को ज़रू से ज़रू